Hello friends, welcome back in Agri Mantra channel. Today we are discuss about agriculture current affairs which are most useful for upcoming agricultural competitive exams. Friends, आज हम बात करेंगे 2 जुलाई 2020 से related important agriculture current affairs के बारे में, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है, इसलिए वीडियो को लास्ट तक जरूर देखना। उससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन पे क्लिक करिए ताकि आपको Agriculture job notifications की video and agriculture competitive exam की वीडियो टाइम से मिलती रहे। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहला करंट अफेयर है Krishi Sanjeevani Saptah to be launched by Maharashtra government to educate farmers. तो फार्मर्स को एजुकेट करने के लिए, उनको लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के बारे में बताने के लिए महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने कृषि संजीवनी सप्ताह लॉन्च किया है। तो जानेंगे इसके बारे में डिटेल में, काफ़ी इंपॉर्टेंट करंट अफेयर है। सेकंड करंट अफेयर है एनडीडीबी प्रमोट्स पशु Ayurveda to control animal disease. तो एनडीडीबी मीन्स क्या है? नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड ने पशु आयुर्वेद को प्रमोट किया है ताकि वो एनिमल डिसीज को कंट्रोल कर सके। तो जानेंगे पशु आयुर्वेद क्या है और इसको कंट्रोल करने के लिए एनडीडीबी ने इसको प्रमोट क्यों किया है। सारी इन्फॉर्मेशन लेंगे आने वाली स्लाइड्स में। आगे बात करेंगे Kerala state government is implementing crop insurance to farmers. तो यहाँ पे केरला स्टेट ने अपने फार्मर्स के लिए क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम लॉन्च की है, जहाँ पे केरला के फार्मर्स अपनी क्रॉप्स पर, अपने ट्री पर इंश्योरेंस करा सकते हैं और अगर उनकी जो क्रॉप है वो लॉस होती है due to natural natural hazards, तो वहाँ पे उनको यहाँ पे गवर्नमेंट की तरफ से पैसा दिया जाएगा। तो जानेंगे इस इंपॉर्टेंट तीनों करंट अफेयर्स के बारे में वन बाय वन। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कृषि संजीवनी सप्ताह। तो ये लॉन्च किया है महाराष्ट्र एग्रीकल्चर मिनिस्टर दादा भुसे ने, जो कि जिसका नाम है कृषि संजीवनी सप्ताह, जो बुधवार को लॉन्च किया था। इसका एम है at updating farmers about modern technology being used in the agriculture sector to boost crop production. तो यहाँ पे इस सप्ताह को लॉन्च करने का जो उद्देश्य है वो ये है कि फार्मर को डेली बेसिस पे अपडेट किया जाए, इंफॉर्मेशन दी जाए और मॉडर्न टेक्नोलॉजीज़ के बारे में उनको अवेयर किया जाए ताकि एग्रीकल्चर सेक्टर को बूस्ट कर सकें और क्रॉप प्रोडक्शन को बढ़ा सकें। तो मीन्स है कि एग्रीकल्चर सेक्टर में डेवलपमेंट के लिए ही महाराष्ट्र गवर्नमेंट ने, उनके एग्रीकल्चर मिनिस्टर दादा भुसे ने कृषि संजीवनी सप्ताह लॉन्च किया है। तो ये फार्मर्स के वेलफेयर के लिए इस सप्ताह को लॉन्च किया गया है। आगे बात करेंगे Bhuse will visit farm in Sapte and Kond village in Nashik district Trimbakeshwar to launch Krishi Sanjeevani Saptah Commemorating the birth anniversary of late chief minister Vasant Rao Naik. तो यहाँ पे बात हो रही है कि महाराष्ट्र के Agriculture मिनिस्टर दादा भुसे ने पूर्व चीफ मिनिस्टर जिनका नाम है वसंत राव नायक, उनके स्मरण उत्सव में कृषि संजीवनी सप्ताह लॉन्च किया गया है ताकि फार्मर्स के लिए थोड़ी सी हेल्प गवर्नमेंट के द्वारा की जा सके। यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो इन्होंने नासिक डिस्ट्रिक्ट से इस सप्ताह को लॉन्च किया है, जो कि विलेज है साप्ते एंड कोन विलेज। इतना आपको याद रखना है। आगे बात करेंगे, July first is celebrated as Krishi Din agriculture day in Maharashtra. तो यहाँ पे बात हो रही है कि ये जो सप्ताह है वो एक जुलाई को लॉन्च किया गया है और एक जुलाई को महाराष्ट्र में कृषि दिन सेलिब्रेट किया जाता है या फिर Agriculture डे सेलिब्रेट किया जाता है। ये आपको याद रखना है, पेपर में आ सकता है, ठीक है। आगे बात करेंगे, the week long programme emphasizes on increasing quality and productivity of crop and income of farmers. तो ये जो प्रोग्राम चलेगा इसका उद्देश्य होगा, ये एम्फेसाइज करेगा कि क्वालिटी इंक्रीज हो, प्रोडक्टिविटी इंक्रीज हो क्रॉप्स की और फार्मर्स की इनकम को बढ़ाया जा सके। जैसा कि आपको पता है, हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी का सपना है कि 2020 तक Agriculture में फार्मर्स की आय डबल हो जाए, दुगनी हो जाए। उसको फुलफिल करने के लिए उसी के कंटेक्स्ट में कृषि संजीवनी सप्ताह लॉन्च किया गया है। आगे बात करेंगे, Bhuse has instructed agriculture department officer, staffers, scientists to reach out farmers to share and share with them the latest technologies developed by agriculture universities and central research institute. तो भुसे ने बोला है कि जितने भी Agriculture डिपार्टमेंट में ऑफिसर्स हैं, स्टाफ्स हैं, कर्मचारी हैं और साइंटिस्ट हैं, वो फार्मर से मिलें और उनको लेटेस्ट टेक्नोलॉजीज़ के बारे में बताएं जो डेवलप की जा रही हैं Agriculture यूनिवर्सिटीज़ में और सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट में, ताकि फार्मर्स को लेटेस्ट टेक्नोलॉजी के बारे में पता चल सके, जिससे Agriculture सेक्टर में डेवलपमेंट देखने को मिले। डेवलपमेंट कब होगा? जब क्रॉप प्रोडक्शन की क्वालिटी और क्वांटिटी दोनों बढ़ेगी, और क्वांटिटी बढ़ाने के लिए हमको टेक्नोलॉजी का यूज़ करना पड़ेगा। उसी उद्देश्य को पूरा करने के लिए कृषि संजीवनी सप्ताह प्रोग्राम चलाया गया है। उम्मीद करता हूँ इस न्यूज़ के बारे में आपको फुलफिल नॉलेज मिल गई होगी, जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। आगे बात कर लेते हैं सेकेंड इन्फॉर्मेशन, जो कि है एनडीडीबी प्रमोट्स पशु Ayurveda to control animal disease. Friends, अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है, हेल्पफुल लग रही है, तो वीडियो को लाइक करना और ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करना ताकि सभी स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुंच सके। तो जानते हैं इसके बारे में। तो यहाँ पे बात हो रही है नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड ने पशु आयुर्वेद या उसको बोलते हैं एथनो वेटनरी, इसके बारे में थोड़ा सा जान लेते हैं। The Indian dairy industry is promoting use of Pashu Ayurveda और ethno veterinary medicine to help control animal disease and decrease the chances of pathogens jumping from them to humans as in the case of novel corona virus. तो यहाँ पे बात हो रही है कि पशु आयुर्वेद और एथनो वेटरिनरी मेडिसिन। तो देखो पशु आयुर्वेद तो आप जानते होंगे, इसको एथनो वेटरनरी मेडिसिन बोलते हैं, जिसका मतलब क्या होता है थोड़ा सा जान लेते हैं। इसको बोलते हैं जातीय पशु चिकित्सा, ठीक है। इसका मतलब है the application of indigenous knowledge to treat animal disease is also known as ethno veterinary medicine. तो यहाँ पे ऐसे इंडिजिनस नॉलेज को हमको यूज़ करना है ताकि हम एनिमल के डिसीज़ को ट्रीट कर सकें, उसको सही कर सकें, ठीक है। आगे बात की जा रही है कि यहाँ पे कोशिश की जा रही है कि जो पैथोजन्स हैं जो जंप करते हैं ह्यूमंस में, मतलब एनिमल से जो ह्यूमंस में पैथोजन्स जंप करते हैं उसके चांसेस को कम करना है। मतलब है कि अगर कोई प्रॉब्लम है, कोई बीमारी है, कोई डिसीज़ है एनिमल के अंदर है, तो वहीं पे उसको कंट्रोल किया जा सके, उसको ख़त्म किया जा सके। कहीं ऐसा ना हो कि वो जानवर से ट्रांसफ़र होके जंप होके ह्यूमंस में आ जाए, तो वहाँ पर वो एक तरह की महामारी बन जाती है, पेंडेमिक बन जाता है। तो ऐसी सिचुएशन जैसे कि आप आज के टाइम में कोरोना से लड़ रहे हैं, फ्यूचर में ऐसी कोई प्रॉब्लम जनरेट ना हो, इसीलिए यहाँ पे पशु आयुर्वेद और एथनो वेटरनरी मेडिसिन को प्रमोट किया गया है। आगे बात कर लेते हैं, cattle and buffaloes account for more than 50% of the livestock population in India. Latest census, census के अकॉर्डिंग कैटल और बफेलो लगभग 50% से ज़्यादा हिस्सा रखती हैं टोटल लाइव स्टॉक पॉपुलेशन जो भारत में है, ठीक है। ये आपको याद रखना है, काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि 50% से ज़्यादा जो शेयर है वो कैटल और बफेलोस का है इंडिया में। आगे बात कर लेते हैं, the National Dairy Development Board is aggressively promoting use of ethno veterinary medicine. तो यहाँ पे एग्रेसिवली प्रमोट किया जा रहा है एनडीडीबी के द्वारा एथनो वेटरनरी मेडिसिन को। और ये होता क्या है, मैंने बताया, the application of indigenous knowledge to treat animal diseases, ठीक है, इतना आपको याद रखना है। आगे बात की गई है, in order to mitigate the risk to human health controlling zoonotic diseases at the animal source is the paramount importance, said Dilip Rath, chairman of NDDB. तो यहाँ पे जो एनडीडीबी के चेयरमैन है, यहाँ पे क्वेश्चन बन जाएगा, तो दिलीप रथ हैं, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। दूसरा आप एक टर्म आया है जूनोटिक डिसीज, तो इसके बारे में जान लेते हैं ये होते क्या है। This type of disease passes from animals और इंसेक्ट टू अ ह्यूमंस। तो यहाँ पे बात हो रही है जूनोटिक डिसीज ऐसे डिसीज होते हैं जो एनिमल से या किसी इंसेक्ट से ह्यूमन में ट्रांसफ़र हो जाते हैं, पास हो जाते हैं, उन्हीं को हम जूनोटिक डिसीज बोलते हैं। इसी को रोकने के लिए यहाँ पे एथनो वेटनरी मेडिसिन का यूज़ किया गया है, इसको प्रमोट किया जा रहा है एनडीडीबी के द्वारा।
ये आपका वायरस जनित रोग हो सकते हैं, जूनोटिक डिसीज, बैक्टीरिया जनित हो सकते हैं, फंगस जनित हो सकते हैं या फिर पैरासिटिक हो सकते हैं, ठीक है। लेकिन ये ऐसे डिसीज हैं जो किसी एनिमल से या किसी इंसेक्ट से ह्यूमन में ट्रांसफ़र हो जाते हैं, पास हो जाते हैं, ठीक है। तो यहीं पे ये बात की गई है कि इस रिस्क को कम करना ही हमारा उद्देश्य है। सीधा सीधा लिखा हुआ है controlling zoonotic disease, zoonotic disease को कंट्रोल करना ही एनडीडीबी का उद्देश्य है, इसी के लिए यहाँ पे प्रमोट किया जा रहा है इसको। आगे बात कर लेते हैं, according to World Animal Health Organization 60% of the human infectious disease across the world are zoonotic. तो यहाँ पे लगभग 60% ह्यूमन इन्फेक्शियस डिसीज ऐसे हैं वर्ल्ड में जो जूनोटिक हैं और at least 75% of emergency infections in human are of animal origin. लगभग 75% इमर्जिंग इन्फेक्शंस ऐसे हैं जो ह्यूमंस में आए हैं, उनका ओरिजिन कौन था? एनिमल था। एनिमल में ओरिजिन हुआ लेकिन वो ह्यूमन में ट्रांसफ़र हो गए। जैसे फ्लू की बात कर लेते हैं, स्वाइन फ्लू, ये आपका ऐसा है जो एनिमल से ह्यूमंस में ट्रांसफ़र होता है और एक भयानक बीमारी का रूप लेता है, एक पेंडेमिक बन जाता है, महामारी बन जाता है। तो ऐसी प्रॉब्लम को जो फ्यूचर में ना हो उसी को कंट्रोल करने के लिए अभी से इनिशिएटिव लिया जा रहा है एनडीडीबी के द्वारा। अब यहाँ पे क्वेश्चन आया है एनडीडीबी के बारे में, तो थोड़ा सा जान लेते हैं। इसको नेशनल डेयरी डेवलपमेंट बोर्ड बोलते हैं। ये इस्टेब्लिश हुई 16 जुलाई उन्नीस सौ बासठ, 16 जुलाई 1962 में ये इस्टेब्लिश्ड हुई। इसका हेडक्वार्टर है आनंद गुजरात में। इसके फाउंडर वर्गीस कुरियन है, ये आपको पता होगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट है। तो एनडीडीबी के बारे में इतना आपको पता होना चाहिए। अब चलते हैं थर्ड इंपॉर्टेंट और last current affair. Kerala state government is implementing crop insurance to farmer. तो यहाँ पे केरला गवर्नमेंट ने क्रॉप इंश्योरेंस इंप्लीमेंट की है फार्मर्स के लिए, तो जान लेते हैं इसके बारे में। तो यहाँ पे बात हो रही है केरला गवर्नमेंट की, उन्होंने बोला है कि ये स्कीम उन फार्मर्स के लिए है जो सफ़र कर रहे हैं किसी भी टाइप के नेचुरल डिजास्टर से। तो यहाँ पे नेचुरल डिजास्टर से कोई भी फार्मर्स अगर सफ़र कर रहा है, उसकी क्रॉप लॉस हो गई है, तो उस लॉस को ओवरकम करने के लिए केरला स्टेट गवर्नमेंट ने क्रॉप इंश्योरेंस स्कीम लॉन्च की है। तो यहाँ पे अगर हम बात करेंगे तो यहाँ पे बात की गई है crop insurance is being held in the district from first July to fifteen to get more farmers directly involve in the agriculture crop insurance scheme. तो ये जो चलेगी वो चलेगी एक जुलाई से लेके पंद्रह जुलाई तक। कोई भी किसान अपनी क्रॉप का इंश्योरेंस करा सकता है। यहाँ पे क्रॉप के साथ साथ जो आपके फल वाले पेड़ हैं जिनसे आपको फ्रूट मिलते हैं, कोकोनट मिलता है, उसके लिए भी यहाँ पे आप इंश्योरेंस करा सकते हैं इस स्कीम के अंडर में।
Kalpetta agriculture assistant director said that 27 varieties of crop can be insured through the respective Krishi Bhavan. तो यहाँ पे लगभग 27 क्रॉप की वैरायटी का इंश्योरेंस आप करा सकते हो, जो कलपट्टा ने बोला है, जो कि Agriculture असिस्टेंट डायरेक्टर है। ठीक है, आगे बात की जा रही है, if a farmer if a farmer has at least ten coconut trees, अगर किसी फार्मर के पास टेन कोकोनट ट्री है, काफ़ी इंटरेस्टिंग है सुनिए, then they can be insured at a price of rupees two rupees two per year या फिर रुपीज़ फाइव पर थ्री ईयर। तो यहाँ पे सीधा सीधा बोला गया है कि किसी फार्मर के पास अगर दस कोकोनट के प्लांट हैं तो वो भी इस स्कीम में इंश्योर्ड कर सकता है खुद को, जहाँ पे उसको दो रुपये सालाना देने पड़ेंगे या फिर पाँच रुपये तीन साल के लिए। समझ में आ रहा है? वैसे अगर दो से लगाओ तो छः रुपये हो गए तीन साल के, लेकिन अगर आप यहाँ पे तीन साल के लिए इंश्योरेंस कराना चाह रहे हैं तो केवल आपको पाँच रुपया देना पड़ेगा। अगर आप एक साल के लिए कराना चाह रहे हैं तो आपको दो रुपये देना पड़ेगा। अब देखिए इस स्कीम का फ़ायदा क्या है। In case of crop loss due to natural disaster, अगर कोई भी प्राकृतिक आपदा आ गई, नेचुरल डिजास्टर आ गया है, तो वहाँ पर कंपेंसेशन दिया जाएगा दो हज़ार रुपये पर कोकोनट। समझ में आ रहा है? आपके दस कोकोनट थे तो आपको दस कोकोनट का अलग अलग एक पेड़ का दो हज़ार रुपये गवर्नमेंट ऑफ केरला देगी। क्लियर है? उम्मीद करता हूँ आपको समझ में आया होगा। तो यहाँ पे ये हो गया। बाकी यहाँ पे बोला गया है palm trees can be insured with a premium of one rupees per year. अगर आपके पाम ट्री हैं, कोकोनट नहीं है, वहाँ पर भी आप इंश्योर्ड कर पाओगे खुद को एक रुपया एक साल के लिए और यहाँ पे दो रुपया तीन साल के लिए आप इंश्योरेंस कर सकते हैं। यहाँ पे दो सौ रुपये per palm tree will be provided if crop is destroyed. अगर आपकी क्रॉप डिस्ट्रॉयड होती है तो यहाँ पे आपको दो सौ रुपये पर पाम ट्री के according compensation government of Kerala के द्वारा दिया जाएगा, ये यहाँ पे बोला गया है। उम्मीद करता हूँ इस क्रॉप स्कीम के बारे में, इस इंश्योरेंस स्कीम के बारे में आपको समझ में आया होगा। तो ये था आज का इंपॉर्टेंट सेशन। उम्मीद करता हूँ सेशन अच्छा लगा होगा। सेशन अच्छा लगा है तो लाइक करिए, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर करिए ताकि सभी स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुँच सके। जैसा कि आपको पता है वीडियो के लास्ट में एक बहुत ही प्यारा सा अच्छा सा क्वेश्चन आपके लिए आता है, तो क्वेश्चन आ चुका है और आज का क्वेश्चन है world soil day is celebrated on. तो यहाँ पे बात हो रही है विश्व मृदा दिवस किस दिन सेलिब्रेट किया जाता है, मनाया जाता है। तो जल्दी से फ़ोन में आंसर टाइप कीजिए और भेज दीजिए हमको, हम वेट कर रहे हैं आपके वैल्यूएबल रिस्पॉन्स का। तो ये था आज का इंपॉर्टेंट सेशन। सेशन को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना ताकि सभी स्टूडेंट तक ये वीडियो पहुंच सके। आपका एक शेयर हज़ारों छात्रों तक इस वीडियो को पहुंचा सकता है, तो बस एक शेयर कर दीजिए और किसी व्हाट्सएप या ऐप ग्रुप में इस वीडियो को भेज दीजिए। इसका पीडीएफ आपको हमारे Telegram Channel पे मिल जाएगा, जिसकी लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।